कहते हैं इश्क और मुश्क छिपाए नहीं छिपते हैं, और तब जब मुश्क इतना बड़ा हो, ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं धुएं का गुबार, आखिर China में चल क्या रहा है? China के राष्ट्रपति JingPing को जहां तख्ता पलट का डर लग रहा है, तो वहीं 10 दिन के अंदर चार चार इस तरीके के सीन बन चुके हैं और इस तरीके का भयानक विस्फोट हो चुका है। आखिर China के अंदर चल क्या रहा है? क्या कोई विद्रोह या फिर कोई बड़ी साजिश? जानेंगे क्या है मामला और इन सब के बीच में भारत ने क्यों कहा है ताली एक हाथ से नहीं बजती है, दोनों हाथ से बजती है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चीन पर ना ऐसा लगता है जैसे हर कोई टूट पड़ा है और प्रकृति भी टूट पड़ी है और प्रकृति के साथ साथ कुछ और भी टूट पड़ा है। एक तरफ हमने आपको हाल ही में बताया था कि China में एक ऐसा रिएक्शन देखा जा रहा है कि China का एक हिस्सा ऐसा है जहां बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है और एक हिस्सा ऐसा है जहां बहुत ज्यादा बारिश पड़ रही है। हालात ऐसे हैं कि कार से लेकर फैक्ट्रियां तक पानी में डूब चुकी है, कार उसमें तैरते हुए दिख रहे हैं। China के फ्लड का ये हाल है। China में इस तरीके के बाढ़ आए हैं और सिर्फ इतना ही नहीं चल रहा है, बल्कि China के अंदर जो बाढ़ और जमीनें खिसक रही हैं उसकी वजह से बहुत सारे लोग मारे भी जा रहे हैं। इस वक्त China अजीब तरीके की स्थिति में फंसा हुआ है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं China का हुनान प्रांत, यहाँ पर किस तरीके से बड़ी घनी बारिश हो रही है और इस घनी बारिश से पूरा का पूरा ये प्रांत और इसके एग्रीकल्चर, इसके बिल्डिंग, इसकी सड़कें, हर जगह पानी ही पानी दिख रहा है। तबाही एग्रीकल्चर में यानी कि खेती में तो ऐसी मची है, कहा जा रहा है कि ये प्रांत बहुत बड़ी मुश्किल में गुजरेगा क्योंकि यहाँ से निकलने वाला जो अनाज है वो इस साल नहीं होने को है। और ये खुद चाइनीज पत्रिका इस बात को साफ कर रही है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बड़ी-बड़ी कारें ये पानी में धंसी हुई हैं। इस तरीके का हालात है हुनान प्रांत का। तो हुनान प्रांत को अगर ऐसा देख रहे हैं तो वहीं अगर दूसरे प्रांत की तरफ बढ़े तो वहां हालात और भी ज्यादा खराब हैं। China के सेंट्रल, पूर्वी, दक्षिणी, उत्तरी हिस्से में लगातार हीट वेव पड़ रहा है, यानी कि गर्मी, इतनी गर्मी जिसे कहा जा रहा है कि China के इतिहास में पहले कभी नहीं पड़ा था। China ने खुद इसके लिए हाई अलर्ट जारी कर दिया और बोला कि जो पहले कभी नहीं हुआ था उस तरीके का इस बार गर्मी पड़ रही है। और इस गर्मी पड़ने से ऐसा नहीं है कि कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है। इस गर्मी पड़ने से जो जानवरों का उत्पादन होता था वो भी नहीं हो पा रहा है और उनके जो प्रोडक्ट होते थे, अंडे, मांस, उसके लिए भी दिक्कत होनी शुरू हो चुकी है, क्योंकि इसमें ज़्यादातर मछलियाँ, सुअर ये मारे जा रहे हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं सीएनएन की ये रिपोर्ट जिसमें कहा जा रहा है कि लगातार इस तरीके का जो सूखा पड़ रहा है, इस सूखे से खरगोश से लेकर सुअर, मछलियां सारे मर रहे हैं। अब ये सब कुछ क्या कम था कि पिछले दस दिनों में भयानक तबाही शुरू हुई है China के अंदर। पहली बात तो ये कहें कि China की इकोनॉमी इस समय बहुत ज़्यादा गड़बड़ चल रही है और ऐसी स्थिति में पहुंच गई है कि China की सरकार इसे फिक्स नहीं कर पा रही है। China की सरकार कोशिश भी कर रही है तो फिक्स करने में उसे बहुत दिक्कत आ रही है। जिस तरीके से महामारी काल में China ने भले किसी दूसरे के लिए पूरा प्लान बनाया हो, लेकिन China को खुद ही ये प्लान बहुत भारी पड़ा है। महामारी काल में China ने लॉकडाउन लगाया और लॉकडाउन लगाने का असर ये हुआ कि खुद China के अंदर जो इकोनॉमी है वो चरमरा गई है। और जब लॉकडाउन खोला तब दुनिया के साथ दोस्ती करनी चाहिए, पर यहाँ पर भी समस्याएं आसान नहीं रही। आपको बता दें, आज इस साल का हाफ निकल चुका है, आधा निकल चुका है और इस आधे में China की स्थिति बहुत ज़्यादा गड़बड़ दिख रही है। जो China अमेरिका को इकोनॉमी के मामले में पछाड़ने जा रहा था, वो China अब खुद को बचाते हुए भी नहीं दिख रहा है। China कोशिश कर रहा है कि डिमांड बढ़े ताकि यहाँ से एक्सपोर्ट हो। China का मेन काम क्या था? मेन काम था मैन्युफैक्चरिंग करने का, सामान बनाने का और सामान को बेचने का, चाहे वो लोकल लेवल पर हो या अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर हो। लेकिन अभी दोनों ही जगह China को मात मिल रही है। अमेरिका और China के बीच बिगड़ते रिश्ते के बाद अमेरिका ने China को इकोनॉमिक तौर पर काटना शुरू कर दिया और China ने खुद की हरकतों से भी दुनिया के देशों में तरीके की स्थिति बना दी कि सब इसे संदेह की दृष्टि से देखने लगे। कहा जा रहा है कि China का ग्रोथ गिरता ही जाएगा। ब्लूमबर्ग इकोनॉमिक्स के अनुसार China का ग्रोथ तीन प्रतिशत तक गिरता जाएगा 2030 तक में। अब ये 2030 तक ऐसा ही गिरने वाला आंकड़ा बताया जा रहा है। तीन प्रतिशत बहुत बड़ी बात होती है। कहा क्या जा रहा है इस चीज को समझिए, China का 18 ट्रिलियन इकोनॉमी ये फंस गया है अलग-अलग सेक्टर में और इसे कहीं से भी रिटर्न आता या बहुत अच्छे से बढ़ता हुआ नहीं दिख रहा है। कुछ साल पहले तक ये सोचा भी नहीं गया था जो हो रहा है। कहा जा रहा है कि China का एक इंडेक्स है एमएससीआई इंडेक्स, जो बताता है कि किस तरीके से इन्वेस्टर्स पैसे लगा रहे हैं। पिछले साल तक ये 12 प्रतिशत था और इस साल ये 6 प्रतिशत है, मतलब सीधा आधा। और अभी साल खत्म नहीं हुआ है। China का रियल एस्टेट सेक्टर से लेकर एक्सपोर्ट सेक्टर तक सारा कुछ प्रभावित हुआ है और इन सब के बीच में रूस में जिस तरीके से तख्ता पलट की कोशिश हुई है, उससे JingPing खुद भी डरा हुआ है। JingPing को भी ऐसा लगता है कि कहीं रूस वाली चीज हमारे देश में न हो जाए, क्योंकि सारी चीजें मिलती हुई दिख रही हैं। हालात बिल्कुल वैसे ही दिख रहे हैं। इसलिए बताया जा रहा है कि JingPing के लिए आसान नहीं रह गया है इन सारी चीजों को फिक्स करना। और उसका असर देखिए, 10 दिन के अंदर चार भयानक विस्फोट हुए हैं China के अंदर। और विस्फोटों का जो असल आंकड़ा है, बताया जा रहा है सैकड़ों में ये आंकड़ा है। अभी ताजा कल विस्फोट हुआ है, ये जियांगसी के एक केमिकल प्लांट में विस्फोट हुआ है। जिस तरीके से गुबार निकल रहे हैं, इस गुबार को देखने से ऐसा लग रहा है कि कम से कम 100-200 तो जरूर मारे गए होंगे इस केमिकल प्लांट में। पर China अभी भी क्या कह रहा है कि इसमें कोई भी लोग नहीं मारे गए हैं। और आपको बता दें, ये जो हो रहा है, पिछला ब्लास्ट भी हुआ, पिछला ब्लास्ट में करीब 31 लोग मारे गए। इसके पहले भी एक ब्लास्ट हुआ जिसमें 38 लोग मारे गए। कहा जा रहा है 10 दिन के अंदर चार ब्लास्ट हुए हैं। एक बड़ा भयानक ब्लास्ट था 2015 में जिसमें 173 लोग मारे गए थे। अब ये एक केमिकल प्लांट है, कहा जा रहा है कि किसी तरीके से किसी ऑयल टैंक में आग लग गई, जिसके बाद ये सब कुछ हुआ। लोग सवाल कर रहे हैं कि China में ऐसा क्यों हो रहा है, या तो कोई साजिश रची जा रही है या फिर China में भ्रष्टाचार इतना फैल चुका है कि जो चीजें बनाई जा रही है वो कम दाम की घटिया चीजों से बन रही है, जिसके बाद कहीं पे ब्लास्ट, कहीं पे पाइपलाइन फट जा रहा है, कहीं पे कुछ हो जा रहा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।